बंगाल की शादियों में बनने वाली एक बहुत ही जादा टीस्टी मूंग डाल की रेसिपी मैं लेकर आपके सामने हासिर हो तो चलिए रेसिपी को देखते हैं स्टेप बाई स्टेप और बिल्कुल भी आप विडियो को स्किप ना करें क्योंकि आप कोई भी स्टेप अगर म पांच मिनिट के लिए जी हाँ बिल्कुल लो फ्लेम में आप इसे प्राय रोस्ट कर लें फिर इस दाल को आपको दो या तीन पानी से थोरली धो लेनी है अच्छे से इसे धो ले क्योंकि दाल में काफी गंदेगी रहती है सारी निकल जाएगी दो से तीन पानी से धोने के बार इस दाल को पानी में भीगो के 10 से 15 मिनिट के लिए सोख करने के लिए रखते तब तक चलिए हम कुछ सबजिया काट लेते हैं इसके लिए हमें चाहिए जितनी भी विंटर में मिलने वाली सबजी होती है ये सब क्योंकि ये दाल ठंड में ही बनती है देख लीजे सारी सबजियों को हमें बिल्कुल एक ही साइज में क्यूब्स में काट लेना है उसके साथ अध्रक लसोन और हरी मिर्च को भी हमें ले लेना है तो चलिए अब फ्राइ करने के प्रोसेस में चलते हैं कड़ाई में चार से पांस टेबल स्पूल के करिब आप सरसो का तेल यूज क करें तड़का लेने के बाद एक एक करके हमको सारी विजटेबल्स को फ्राइ करनी है सबसे पहले हम गाजर और प्याच को डालेंगे क्योंकि इसे फ्राइए होने में थोरा ज्यादा वक्त लगता है इसलिए सबसे पहले डालेंगे गाजर और प्याच को फ्राइज करने के गोबी के बाद जो अध्रग लसन और हरीमिश हमने लिया था इसे हमें खलड़ में कूट के इसमें डालनी है यह कूट के डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस मसाले को भी तेल के साथ भून ले जो भी सबजी आप डाल रहे हैं एक से दो मिनिट तक कम से कम उसे भून ले अब हम इसमें डालनी है हरी हरी मटर बिल्कुल ताजे मटर होते हैं जो ठंड में बहुत अच्छी मिलते हैं बजार में इसे भी आप भून ले अब हमें डालनी है कैपसिकम को भी भूने और कैपसिकम कोशिश करें कि बहुत ज़्यादा लेट में डालने कि बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है लेकि इसमें हमें थरो सा क्रंच भी चाहिए फिर हम इसमें डालनी है टामेटो यह एक मीडियम साइ इसका टमेटो है फिर हमें कुछ ड्राई मसाले डाल लिए जैसे नमक आपके स्वादनुसार हल्दी का पाउडर और धन्या का पाउडर सापुत जीरा हमने पहले ही डाल दिया था इसलिए हम जीरे का पाउडर यहां नहीं यूज करेंगे फिर जो सोक किये हुए मूं दाल थे वो हम इसमें डाल देंगे इन सारे सबजी और ज्राही मसाली के साथ अब इस डाल को भी इस सबजियों के साथ कब से कम दो से तीन मिनिट तक आपको लो फ्लेम में भूनना है फ्लेम को बिल्कुल भी हाई न करे बिल्कुल फिर आप अपन कुछ से इसमें पानी डाल दें कि आपको दाल कितनी गे या फिर अपतली चाहिए मैं रैस के साथ संफ करनी के लिए बना रहे हम तो थोत कि पतली लख रहे हूं पर अपनम इनट के लिए स्लोफ लें में कुख करें देखिया पंदम मिनट के बाद डाल अच्छे से पक गई तो इस तरीके का कोई एक विस्क लेले या तो फिर लकड़ी की दो दाल घुटनी होती है वो ले ले और इससे अच्छे से दाल को मैश कर ले फिर हमें आंत में डालनी है थोड़ी सी चीनी जो स्वात को बैलेंस करेगा यह स्किप कर सकते हैं फिर गरम मसाला चुटकी भर गरम मसाला स्प्रिंकल कर दे या तो फिर आप चाहें तो जब आप तड़का लगा रहे हैं तभी साबुद गरम मसाला का भी तड़का लगा सकते हैं फ्रेश धनिया पत्ते के साथ इसे गानिश करें इसे बहुत ही अच्छ लगाना बहुत ज़रुरी है इससे इसका फ्लेवर और टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा थैंक यू सो मच प्लीस सब्सक्राइब और लाइक दे वीडियो थैंक यू